अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपका फिर से मैं स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल आपके सफ़र यूट्यूब चैनल पे। तो साथियों आप सब कैसे हैं? उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे मैं रिक्वेस्ट करना चाहता हूं, चैनल पर नए हो या फिर पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन दोस्तों आपको हमेशा फ्री में मिलती रहे। तो साथियों आज की वीडियो में दोस्तों हम बात करने वाला हूँ कुवैत को कुवैत का ई वीज़ा के बारे में। साथियों यूनाइटेड किंगडम के तरफ से बहुत ही बड़ी अनाउंसमेंट की गई है, यानी यूनाइटेड किंगडम जिसे शॉर्ट फॉर्म में यूके कहा जाता है, उनकी तरफ से कल के दिन ऑफिशियली अनाउंसमेंट किया गया। कुवैत में जो वहाँ के एम्बेसडर है, यानी कुवैत में जो यूके के जो एम्बेसडर है, उनके तरफ से ये ऑफिशियली अनाउंसमेंट किया गया है कि जो भी लोग कुवैती हैं, यदि वो लोग यदि वो लोग ब्रिटिश आना चाहते हैं, यानी ब्रिटेन यदि वो लोग आना चाहते हैं, तो उन लोगों के लिए यूके में ई वीज़ा यानी इलेक्ट्रॉनिक वीज़ा को स्टार्ट किया जाएगा फर्स्ट वीक ऑफ 2023। यानी कुवैतियों, यदि कोई भी कुवैत के लोग, कुवैती लोग यदि 2023 में पहले वीक से आना चाहते हैं यूनाइटेड किंगडम, तो वो लोगों को अब इलेक्ट्रॉनिक वीज़ा देना पड़ेगा। जो वीज़ा पहले चलता था दोस्तों वो वीज़ा नहीं लगेगा, क्योंकि पहले का वीज़ा में काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें होती थी और काफ़ी ज़्यादा तामझाम होता था। पर अब इलेक्ट्रॉनिक वीज़ा का स्टार्ट दोस्तों कर दिया गया है, तो जो भी कुवैती हैं अब यूके ट्रैवल करना चाहते हैं तो आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छी अपडेट है। तो साथ ही छोटी सी अपडेट थी कुवैत का और यूके का ई वीज़ा के बारे में मैंने अब तक शेयर किया। उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपको अच्छी लगी हो और ऐसी वीज़ा के बारे में अलग अलग कंट्री के बारे में जानकारी चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो पे। जय हिंद, अल्लाह हाफिज़ एंड टेक केयर।